मुहम्मद ने चार साधियों की आग्या दे थी आप कितनी साधियों की आग्या देंगे छेतन ने किरती चेतनी कीरती बार बार साधिय के संबन में प्रस्म पूछ रहे कारण भी तुम्हें बता दू दो जुड़वां बेहनों के प्रेम में पड़ गए ख्याल रखना सदगुरु कबीर क्या कह गए दो पाटन के बीच में साबित बचा न कोड़ और पाट भी जुड़वां ऐसे पिसोगे कि खोच खबर भी न मिलेगी मुहमद ने जरूर कहा कि चार साधियां करना उसर इसे लिए कि जितने जल्दी हो सके उतने जल्दी वेरा आगे भाव पैदा हो क्योंकि मुसल्मान एक ही जनम में मानते हिंदूों ने तै कि एक ही साधिय करना है क्योंकि कोई जल्दी तो है नहीं जनम जनम पड़े हैं हजारों कर लेंगे करकर के एक एक के बाद एक एक के बाद यहां तो आवा गमन का चक्कर चल रहा है पहले भी बहुत कर चुके अब भी बहुत आगे भी बहुत जल्दी कुछ नहीं लेकिन इसलाम तो एक ही जनम को मानता है मुम्मत को बिशारों को ब्यवस्था करनी पड़ी कि इस तरह की आँच दे तुमको कि एक ही जीवन में वास्थी भूत हो जाओ चार चुनों पर बिठा दिये ऐसे तो एक ही काफी होता मगर चार पर बिठा दिया तो मुक्ष तो सुनिश्ची थी मतलब कोई दिसा ना छोड़ी जहाँ भाग जाओ चारों दिसाओं में काबंडी कर दी निकल भागने का उपाया न छोड़ा इसी जनम में होना ही पड़ेगा मुक्त और खुद मुहमद ने नौसादियां की मुस्से लोग पूसते हैं कि मुहमद ने नौसादियां क्यों की अब असे लोग ये भी पूछते हैं कि हम सुना हैं कि मुहम्मद सदे स्वर्ग गए जाएंगी क्यों ने नौ साथियां करोगे देह सहित जाओगे देह भी न छोड़ पाओगे इतनी फुर्सत कहा है जो भागे होंगे जो देह भी लेते गए सांस कहते हैं घोड़ी पे बैठे बैठे स्वर्ग चले गए घोड़ी से तो उतर आते मगर फुर्सत न मिली होगी वो जो नौब आई हैं गेरे खड़ी रही होगी तो वो जो नौदो ग्यारा हुए तो स्वर्ग में ही रुके मैं पक्का मानता हूं कि वो सदे ही स्वर्ग है घोड़ी पे ही बैठी हुए गए इसमें समतकार कुछ भी नहीं हाथ चंकट को उधार क्या नौसादी करो और देखो नौसादी करनी पड़ी बिशारे मुहमत को क्योंकि जब सिस्चों को चार सादी करने को कहा तो दरस्टान तो कम से कम आगे का रखना चाहिए ये तो सिस्च से कहेंगी के वाह गुरू खुद तो एक से ही निपट रहे हो और हमें चार से निपटा रहे हो नहीं सद्गुरु साहब कोई चमतकार करो कुछ हमसा आगे बढ़के दिखाओ सोनो ने नौ सादियां की चैतन कीर्दी तुम इस जिंजट में न पढ़ो तो अच्छा एक ही काफी बुद्धी हो तो एक काफी और बुद्धी नहो तो चार भी काफी ने बुद्धों को तो कोई चीज काफी नहीं होती कितने कुटें पिटे उनकी आसा मरती नहीं बुद्धों की आसा नहीं मरती बुद्ध ने कहा है वही है ग्यानी जिसकी आसा मर गए जो निरासा को उपलद्ध हो गया बड़ी आश्चिर की बात कही निरासा को निरासा से उनका मतलब है जिसने ये आसा छोड़ दी कि इस जगत में कोई सुख मिल सकता है लेकिन हमें तो आसा रहती कि और नहीं कर पाए दूसरे लोग वो उनकी भूल चुक रही होगी हम तो करके दिखा देंगे नहीं तुम भी न करके दिखा पाओ दुख के वक्त मित्र ही मित्र के काम आता है इसलिए तो हर मित्र अपने मित्र की सादी में जाता है जज साहब ने अपने अपरादी से का हमें यह भी बताया गया है कि बरसों से तुमने अपनी बीबी को डरा धुमका के रखा है और एक प्रकार से उसे अपना गुलाम बना लिया है अपरादी ने हकलाती हुए का हुजूर हुजूर देखिए बात यह है कि जज ने बात काटती हुए का सफाई पेस करने की आवश्चक्ता नहीं तुम केवल इतना बता दो कि यह चमतकार किस प्रकार कर लेता गौम आदमी किस हिस्ट्री को कब गुलाम बना पाए लेकां बीतर बीतर से हिस्ट्री ने भी आदमी अपर गुलामी थोख ती अगर आदमी नो उसकी देह को गुलाम बना लिया है तो इस्त्री नो उसकी आत्मा को गुलाम बना लिया जो की जादा महंगा सौधा है बिवाहे के लिए इतनी आतुरता क्या है? इतनी जल्दी क्या? अगर किसी व्यक्ति से तुम्हारी प्रिती है, प्रेम है, तुम्हारा तालमेल है, सांथ रहो जीओ सांथ, एक दूसरे को पर्खो, पहचानो कास तुम्हें ऐसा लगे, कि तुम दौनों एक दूसरे के लिए ही निर्मित हो तो हो गया विवाह, और शायद विवाह करना हो, तो कर ले न, समाज, सब्धता, संस्कृति के एहसाब से लेकिन इसके पहले आंतरिक बिवाह की प्रतिती हो जानी चाहिए अगर वह आंतरिक प्रतिती न होती हो, तो तुम कष्ट में पढ़ोगे, और किसी इस्तरी को भी कष्ट में डालोगे और लोग क्यों इतने आतर हैं विवाह करने को, इतनी जल्दवाजी क्या है, हम एक कांट में अपने को दुखी पाते हैं, सोचते हैं, दूसरे से सुख मिल जाए, दूसरा भी यही सोचता है दोनों दुखी हैं, दो दुखी आदमी मिलके दुख दुगना हो जाता है, दुगना ही नहीं, गुरन फल हो जाता है सुख कहां हो सकता है तुम दुखी इस तरी दुखी वैस सोच रही तुम से मिल के सुखी हो जाएगी तुम सोच रही तुम उस से मिल के सुखी हो जाओगी फिर मिल के पता चलता लेकिन तब तक बहुत देर हो गई होती इसलिए तो सब पुरानी कहानियां, नई कहानियां भी, फिल्में भी, नाटक भी, बस सेहनाई बजी और पर्दा गिरा पुरानी कहानियां कहती हैं बस सेहनाई बजी बेंड वाजे बजे, दोनों का बिवाय हो गया, और फिर दोनों सुक से रहने लगी बांकी सब कहानी तो समझ मा आती मगर ये बाद में जो दोनों सुक से रहने लगे ये बिलकु समझ में नहीं आता इस से ज़्यादा जूटी कोई बात ही नहीं कही गई मगर इसके आगे सची बात कहना ठीक भी नहीं है पस यहीं आके कहानी रुप जाती सेनाई के बात बस बात खतम फिल्म भी एकदम सेनाई बसती रहती है बेंड बाजे और खतम दी एंड क्योंकि आगे बात ले जाना खत्रे से खाली नहीं सचाईयों को छूना खत्रे से खाली नहीं मैं तुम से जो कह रहा हूँ वह जीवन के सीधे सीधे सकती है न तो मैं चाहता हूँ कि तुम इस्त्रियों के उपर हावी हो न चाहता हूँ इस्त्रियां तुम पर हावी हो प्रेम अगर स्वतंत्रता दे सके तो ही प्रेम है प्रेम अगर परतंत्रता लाए तो वह प्रेम नहीं और तुम्हारा रचता कतित बिवा है परतंता लाता है इसलिए बगावत लाता है परतंता लाता है इसलिए प्रतिसोध लाता है और फिर जब तुम्हें एक से बंध जाते हूँ तो सभावत तुम्हें दूसरी इस्तियां सुंदर दिखाई पढ़ने लगती है क्योंकि दूसरी इस्तियों को तुम बाहर से देखते हो अपनी इस्तियों को भीतर से पहसाने लगते हो बाहर से तो सभी सुंदर दूर के ढोल सुआमने अपना पती तो तुम्हें भीतर से दूसरों के पती लगतें का क्या सीना फुला है सीह की तरह चलते मगर दो में पता नहीं कि उनके घर के आलत में भी वही बात वो भी गीदर के बच्चे घर के बाहर कौन सीना फुला के नहीं चलते घर में तो चले कोई फुला की वहाँ विल्कुल लोग पूछ दबा के चलते चंदुलाल अपनी पत्नी के साथ घुमने निकले थे रास्ते में एक छोटा तालाप पड़ता थे जिसमें बदक तैड रहे थे एकाए गुलाबों ने चंदुलाल को हुद्दा मार कर आँखे मठकाते हुए का जरा उधर तो देखिए वे बदक और बदकी कैसे एक दूसर के साथ प्रेम क्रिया कर रहे चंदुलाल ने चस्में को समाला गौर से देखा और पत्नी को जिड़कते हुए बोले इतनी उम्र हो गई फिर भी तेरा ध्यान अभी भी ऐज़ी चीज़ों की और जाता है दस बच्चों की मा हैं कुछ तो सरम खाया कर पत्नी कुछ न बोली जब घूम कर दोनों फिर उसी तालाब से पास से गुजरे तो गुलाबों न वही दरस देखा उस रहा नहीं गया बोली आश जरत देखिए दोनों अभी तक कैसे एक दूसरे में मश्गूल चंदूलान ने फिर अपना चस्मा चड़ा कर देखा और बोले अरी भागवान वह तुम्हें भी देख रहा हूँ लेकिन तूने कुछ और देखा बत की दूसरी बन जाओगे एक से कितक्छन सारी दुनिया में सुन्दर इस्त्रियां सुन्दर पुरुस दिखाई पढ़ने लगेंगे बन है कि बस दिखाई पढ़ना सुरू हुए है और तब भांतियों का जाल भैलना सुरू हो जाता है बन्धने की कोई जरूवत नहीं चैतन कीर्थी भविष्य में बिवाह की कोई संभावन है नहीं बिवाह का कोई भविष्य नहीं बिवाह सड़ गई संस्था हाँ प्रेम के कारण दोग साथ रहे उत्तरदायत पूरवक साथ रहे बिवाह की जरूवत तो तभी कोड़नी चाही ही जब वे तै करें कोने बच्चे पैदा करने उसके पहले बिवाह की कोई चिंता में पढ़ने की आवश्यक्ता नहीं और जीवन के अनुभव अगर तुम्हें इस जगे ले आएं कि किसी इस्तरी किसी पुरुस के साथ रहकर तुम ज़्यादा सांथ हुए हो ज़्यादा मौन हुए हो ज़्यादा आनंदित प्रफलित हुए हो तुम्हारे जीवन का संगीत गहन हुआ है तुम्हारे सरगम कुछ जुड़ा कुछ फूल खेले कुछ नए तारे उगे कुछ दिये जले तो फिर ठीक है साथ रहने का अंतिम निरने लेना मगर जल्दवाची नहीं अन्था आर्चने खड़ी होंगी लोग फिर रोते हैं पस्ताते और बेजल्दी होगी लोग सोचते हैं बस अभी हो जाए अभी चैतन किरती पांस साथ दफ़ा बिवाह के वावद पूछ चुके इसलिए मैं थोड़ा चिंते थुआ जा रहा हूँ प्रेम परियाप थे और प्रेम अगर बिवाह बन जाए तो बिवाह भी सुन्दर है लेकिन ये भूल के मत सोचना कि बिवाह प्रेम बन सकता है इस भूल में सदियां आदमी रहा है कि प्रेले बिवाह फिर प्रेम बन जाएगा वो नहीं बनता है वह बात नहीं बनी वो गने ठीक नहीं बैट रहा है मैं कोई बिवाह विरोधी नहीं हूँ लेकिन मैं बिवाह को एक नेसरगिक था एक मन सिता देना चाहता हूँ अभी तो बिवाह एक संस्था है और संस्था में कौन रहना चाहता है संस्था में सिर्फ पागल रहना चाहती संस्था कोई रहने की जगे है बिवाह से थोड़े साउधान रहना चाहतानी की ती और दो बेहने जिड़वा बेहने तुम दोनों के बीच मुस्किल में न पढ़ जाना घर के न घांट के दोबी के गदे हो जाओगे इधर भी पिटोगे उधर भी पिटोगे और मुहमत वगयर भी ले न खोच मुहमत की मुहमत समझे अब जो उन पे बीती वो तुम्हें क्या पता उसके तो कहीं उल्लेख भी नहीं किया जाता जिन्दगी में असली बातन तो छोड़ी दी जाती जिन्दगी बड़ी अजीब है यहां नकली और जूटी बातन तो खूब लिखी जाती असली बातन छोड़ी जाती मुहमत पर नो पतनियों के साथ क्या गुजरी ये तो कोई नहीं कहता, ये तो कहीं लिखाई हुआ नहीं है कृष्ण के सांथ, सोला हजार पत्नियों के सांथ क्या गुजरा जरा सोचो तो कुम्भ का मेला लगा रहा ऐसी धक्कम धुक्ति हुई होगी कि कृष्ण कहतो गए, क्या आओंगा जब धर्म की गिलानी होगी, आते करते नहीं एक अनुभाव कासी, कि अब कौम जिंजित में पोड़े है फिर गहीं को मुका मेला लग जाए फिर वही धक्कम धुक्ष, वही खीचाता नहीं तुम सोचते हो कृष्ण कि दुर्गती नहीं हुई होगी तेरह सोलह हजार इस्त्रियों की कल्पना तो करो कोई टांग खिंच रही, कोई हांग खिंच रही कोई मूर मुकट ले भागी किसने बांसुरी च्छीन ली सिर्फ एरी के आदी वो खुश्यार थे सैदिन को आपस में लडाते रहे हो तो बात अलग है और कोई बचाओं का उपाय नहीं दिखता इनकी कुस्तम कुस्ती आपस में करवा दी हो कि तुम निप्टो सुर्जो और मत्रा से भागे क्यों और कहां बसे दौर का कि जिसके आगे भागने क्यों कुछ यगे नहीं थी ऐसे भागे कि वे सखियां बहुत बुलाती रही चिठ्थी पर चिठ्थी पाती पर पाती भेजती रही नहीं आए सु नहीं आए जर्थियों को समझे इंज़नज़ों में न पढ़ना थोड़े सावधानी से चलना अभी समय सावधानी से चलने का है और जल्दी क्या है आदमी बजार में दो पैसी की हंडी भी खरीदने जाता तो ठोक पीट के दस दुकानों पर जाके लेता और बिवाह बस लोग कहते हैं पहली नजर में बिवाह हो गए हाँ पहली नजर में बिवाह का सिर्फ एक फाइदा है समय की बचत होती आज इतने